नमस्कार दोस्तों, देखिए जिस बात का डर था वही हुआ है। आज सुबह हमने ये वाला वीडियो बनाया था और इस वाले वीडियो में बता दिया था कि आज सुबह जो खेसारी भैया का फूल अड़हुल गाना रिलीज हुआ है वो गाना Delete हो सकता है, और अब हो सकता नहीं है, गाना Delete हो चुका है। अब वो कौन कराया, कैसे कराया, ये समझने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में। बने रहिए लास्ट तक। बाकी चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। देखिए जब आज सुबह खेसारी भैया का Gem tunes bhojpuri से फूल अड़हुल गाना रिलीज हुआ तभी हमने बता दिया था कि खेसारी भैया का गाना Delete हो सकता है, क्योंकि दिल्ली हाईकोर्ट ने यह फैसला सुनाया है कि khesari lal yadav सिर्फ और सिर्फ अब global music junction के लिए अपना गाना गाएंगे, उसके अलावा किसी दूसरी कंपनी से अपना गाना रिलीज नहीं कर सकते हैं। उसके बाद भी khesari lal yadav Gems tune Bhojpuri से अपना गाना रिलीज करते हैं और गाना Delete हो जाता है। अब इसके पीछे सच्चाई क्या है? क्या सच में global music junction वाले ने गाना Delete कराया है? तो सच्चाई ये नहीं है, गाने को किसी दूसरे कंपनी ने Delete करवाया है। अब ये भी हो सकता है कि फेक कॉपीराइट कॉपीराइट स्ट्राइक हो, और ये भी हो सकता है कि इसके पीछे जो है global music junction का हाथ हो। अब कुछ भी हो सकता है। देखिए गाने को जो है global music junction delete नहीं कराया है, कोई जो है क्या नाम है वार्नर म्यूजिक ग्रुप कंपनी है, उस गाने इस गाने को उसने Delete करवाया है। अब देख सकते हो आप लोग, वहां पे लिखा हुआ है कि गाने को कॉपीराइट स्ट्राइक मार के जो है वार्नर ग्रुप म्यूजिक ने Delete, वार्नर म्यूजिक ग्रुप ने Delete करवाया है। यहाँ पे ये नहीं लिखा है कि global music junction ने Delete करवाया है, ठीक है। लेकिन आप सबके लिए मैं बता देना चाहता हूँ, जिसका कंपनी है Gem tunes bhojpuri, ये कोई मामूली आदमी नहीं है। गाने को कुछ घंटे में वापस कर लेगा वो बंदा, क्योंकि मैं आप सबको सच्चाई बता देना चाहता हूं कि आज शाम को हमारे खेसारी भैया की टीम से बात हुआ था और हमने ये पूछा था कि खेसारी भैया का जो गाना रिलीज हुआ है फूल अड़हुल गाना, क्या ये गाना Delete हो जाएगा? तो उन्होंने बोला था कि गाना Delete नहीं होगा, क्योंकि जो टीम Gem tunes bhojpuri है इसका जो सीएमएस है ये विदेशी कंपनी है, ये कोई इंडिया का नहीं है, विदेशी कंपनी है, इसलिए इस गाने को कोई Delete नहीं करा सकता है। लेकिन देखिए फेक कॉपीराइट स्ट्राइक मार के इस गाने को बंद कराया गया है, लेकिन फेक कॉपीराइट स्ट्राइक ज़्यादा देर तक टिकता नहीं है, गाने को वापस कर लेगा। और आप सबको बता देना चाहता हूं, Gem tunes bhojpuri के जो मालिक हैं वो भाई हरियाणा के डॉन हैं, ठीक है, उनसे कोई पंगा नहीं ले सकता है। और पंगा हमारे जो ये global music junction के मालिक हैं वो ले लिए हैं। अब भैया पंगा लिए हैं तो भैया उसका जो है ईंट का जवाब पत्थर से मिलेगा, मुझे जहां तक भरोसा लग रहा है। और गाना बहुत जल्द वापस आ जाएगा, क्योंकि अगर इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता राव साहब में तो गाने को रिलीज नहीं करते, इतना ज़्यादा जो है रिस्क लेते ही नहीं। और जब सुबह गाना हुआ रिलीज हुआ तो हमको लग रहा था कि गाना Delete होगा, Delete होगा, Delete होगा, और खेसारी भैया का गाना Delete ना हो हो ये तो पता नहीं है, लेकिन पवन भैया का एक गाना जो है चैनल सहित Delete हो गया है, चैनल सहित Delete हो गया है। Ka लेबू हो गाना आया था ना, जे बी के कुछ ऐसे एंटरटेनमेंट था, उसका चैनल सहित गाना Delete हुआ है। और मैं आप सबको ये बता देना चाहता हूं कि जो खेसारी भैया का ये गाना Delete हुआ है Gem tunes bhojpuri वाला फूल अड़हुल, ये गाना बहुत जल्द वापस आने वाला है। इतना बढ़िया गाना था, आप सबको मैं बता नहीं सकता हूँ। ये हालात देखा जाए तो ये अन्नपूर्णा फिल्म्स के लिए गाना बना था, लेकिन ये जो दुनिया भर का जो है सी एम एस हो गया, एग्रीमेंट हो गया, उसके बाद में गाना Delete के चक्कर में कोई अपने कंपनी से गाना रिलीज नहीं कर रहा है। और राव साहब इतना बड़ा रिस्क लेकर अपने कंपनी से गाना रिलीज किए और गाने को कॉपीराइट स्ट्राइक मार के Delete करा दिया गया है। अब भाई सच्चाई सामने आ जाएगी बहुत जल्द, लेकिन जब खेसारी भैया की टीम से हमने ये बात किया था तो उन्होंने बता दिया था, साफ मना कर दिया था कि गाना Delete नहीं होगा, क्योंकि जो सी एम एस कंपनी है, ठीक है, Gem tunes bhojpuri का जो सी एम एस कंपनी है वो विदेशी कंपनी है और अपने आप में वो एक सी एम एस कंपनी है, तो उसका गाना कोई Delete नहीं करा सकता है। लेकिन भैया जो दिल्ली हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया है, सरकार ने जो फैसला सुनाया है, उससे ऊपर कोई जा नहीं सकता है। लेकिन अब देखा जाए भाई क्या होगा, क्योंकि भाई राव साहब कोई छोटे मोटे तो आदमी है नहीं। अब भैया उनसे पंगा लिए है global music junction वाला, तो अब देखते हैं क्या होगा। अब भाई global music junction के पास में एक कागज़ है, ठीक है, भाई कोर्ट ने कागज़ दिया है तो कोर्ट के कागज़ के आगे कोई जो है ऊपर नहीं जा सकता है। अब हो सकता है कि मुद्दा मामला चलेगा। बाकी आप सबका क्या मानना है comment करके बताओ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक मारो और चैनल को सब्सक्राइब करो। नमस्कार।